Hello friends, welcome to the plan executor. आज के लेक्चर में हम करेंगे इकॉनमी के MCQs. ये सारे MCQs आपके हर एग्ज़ाम के लिए लाइक एसएससी और बैंकिंग के लिए, जिसमें भी इकॉनमी सेक्शन आता है उन सब एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs हैं। हालांकि जो आप आज के आपके MCQs हैं ये थोड़े टू और थ्री स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन हैं, बट फिर भी इन स्टेटमेंट में से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस और जानने को मिलेंगे जो आपके एग्ज़ाम में डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं। सो प्लीज़ इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए आप पेन और कॉपी अपने पास रखिए ताकि आप इम्पोर्टेंट पॉइंट नोट कर सकें और जिससे आपको रिवीजन करने में बहुत ही आसानी हो। ठीक है, तो चलिए आज अब आज का हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमारा बेस्ड है फिस्कल पॉलिसी पे कि फिस्कल पॉलिसी की इम्पोर्टेंस क्या है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि फिस्कल पॉलिसी होती क्या है। कि मनी हमारी कंट्री में मनी सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए दो मेथड्स को फॉलो किया जाता है। सबसे पहला है monetary policy, second one is fiscal policy. Monetary policy जो है उसको कौन बनाता है? उसको बनाता है आरबीआई। ओके, और जो फिस्कल पॉलिसी है उसको गवर्नमेंट गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। मतलब गवर्नमेंट के द्वारा मनी फ्लो को हमारी कंट्री में जब कंट्रोल किया जाता है तो उसे हम फिस्कल पॉलिसी कह देते हैं, और जब यही काम आरबीआई करता है तो हम मॉनेटरी पॉलिसी कहते हैं। ओके, और मेन जो मॉनेटरी पॉलिसी का काम होता है वो होता है कि इन्फ्लेशन को अपने टारगेट के अंदर ही रखना। ओके, जो टारगेट क्या है, इन्फ्लेशन का टारगेट क्या है, ये भी आपको पता होना चाहिए कि इन्फ्लेशन का टारगेट है four plus minus two. Okay, और अब हम देखते हैं कि जो ये फिस्कल पॉलिसी है, फिस्कल पॉलिसी के बारे में देखते हैं। फिस्कल पॉलिसी में मेन क्या होता है, फिस्कल पॉलिसी में मेन जो है बजट तैयार किया जाता है, और बजट में दो पार्ट होते हैं, एक होता है रेवेन्यू अकाउंट और दूसरा होता है capital account. Okay, revenue account and capital account. Revenue account को फर्दर टू पार्ट में डिवाइड किया जाता है, एक आ जाता है रेवेन्यू रिसिप्ट, सेकंड आ जाता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। सेम ऐसे ही कैपिटल अकाउंट को किया जाता है फर्दर टू पार्ट में sub divide, one is capital receipt and other one is capital expenditure. जब जो हमारा हमारे पास अगर कम पैसा है तो हमारा वो जाता है रेवेन्यू अकाउंट में, जब हमारे पास मोटा पैसा लाइक ज़्यादा बल्क में पैसा आ जाता है तो वो हमारा किस में होता है, कैपिटल अकाउंट में। और जो सेम ऐसे हो जाता है कि जब हमारे पास पैसा आया रेवेन्यू अकाउंट वाला तो उसे हम कह देते हैं रेवेन्यू रिसिप्ट, जब वही पैसा हम खर्च कर देते हैं तो उसे हम कहते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। सेम ऐसे ही हमारा कैपिटल अकाउंट आता है, जब आया that is revenue receipt, जब हमारे पास से वो पैसा गया that is capital expenditure. तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो बेस्ड है इसी पे ही है कि इंपॉर्टेंस बताना है कि फिस्कल पॉलिसी की क्या इंपॉर्टेंस है।
ओके, तो चलिए देखते हैं। हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट दी गई है, fiscal policy play key role in elevating the rate of capital formation both in public and private sector. Second है, fiscal policy aim to minimise the imbalance of dispersal of income and wealth. Third है, fiscal policy help in providing stimulus to elevate the saving rate. तो हमारी यहाँ पे तीनों क्वेश्चन, अ, स्टेटमेंट में से हमारी यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट सही हैं, बट हम देखते हैं कि ये कैसे सही हैं। अब फर्स्ट देखो, अगर हमारा फिस्कल पॉलिसी है, फिस्कल पॉलिसी गवर्नमेंट बनाएगी जब, तो उसमें देखा जाएगा कि डायरेक्ट टैक्स कितना होगा, इनडायरेक्ट टैक्स कितना होगा, कैसे लगाया जाएगा, और जो हमारे पास कैपिटल अकाउंट में पैसा है वो हम हमारे पास कहाँ से आ रहा है, कहाँ पे हम उसे खर्च कर रहे हैं। तो इससे हम क्या करते हैं, कैपिटल को कंट्रोल करते हैं पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर में, इसलिए हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो राइट हो जाती है। ओके, तो ये, अ, सेकंड स्टेटमेंट भी हमारी, अ, फर्स्ट से कोरिलेटेड ही है। तो उसमें हो जाता है कि अगर हमारा जो इनकम और वेल्थ है वो हम डिस्ट्रीब्यूट किसमें करते हैं, कैसे करते हैं, टैक्स हम लेते हैं, जो हमारे पास टैक्स आता है <coughs> जो हमारे पास टैक्स आता है तो उसे ही हम फर्दर डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं in the form of grant and subsidy देते हैं लोगों को, ताकि उनका वेलबींग हो सके। तो इसी टैक्स को यूज़ कर दिया जाता है डि-, अ, डिस्ट्रीब्यूट करने में के लिए इनकम और वेल्थ में। फिस्कल पॉलिसी में यही सब होता है, तो इसलिए हमारी सेकंड स्टेटमेंट भी सही हो जाएगी। और थर्ड स्टेटमेंट जो है, थर्ड स्टेटमेंट भी हमारी यही है, फिस्कल पॉलिसी जो हेल्प करती है कि एलि-, अ, जो से-, stimulus to elevate the saving rate, save, saving rate है जो उसको एलिवेट किया जाए। इसलिए हमारी यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं अब हम। सेकंड क्वेश्चन है हमारा प्राइमरी डेफिसिट पे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि प्राइमरी डेफिसिट होता क्या है। ओके, प्राइमरी डेफिसिट जो होता है वो होता है fiscal deficit minus interest payment. Okay, इस fiscal deficit minus interest payment. Okay, ये होता है हमारा प्राइमरी डेफिसिट। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि फिस्कल डेफिसिट क्या होता है। फिस्कल डेफिसिट जो होता है, सपोज आपके पास पैसे हैं सौ रुपये, ओके, और आप खर्च कितना कर रहे हैं, डेढ़ सौ रुपये। ये फिफ्टी रुपीज़ आप कहीं से उधार ले रहे हैं या फिर आपने लोन लिया, तो ये आपका क्या हो गया, पचास रुपये आपने एक्स्ट्रा खर्च किए जितनी आपकी इनकम है, तो ये हमारा हो जाएगा फिस्कल डेफिसिट। ओके, तो, अ, प्राइमरी डेफिसिट वो हो जाता है। फिस्कल डेफिसिट में जब हम इंटरेस्ट पेमेंट को माइनस कर देते हैं तो हमारा हो जाता है प्राइमरी डेफिसिट। तो हमें बताना है कि प्राइमरी डेफिसिट क्या बताता है हमें। फर्स्ट स्टेटमेंट में हमें दिया गया है primary deficit implied that government is unable to contain recurring expenditure such as subsidy and other discretionary expenditure. Second statement है increasing primary deficit will lead to higher revenue deficit and unsustainable debt.
देखो, अगर आप हमारा प्राइमरी डेफिसिट क्या बताता है, अगर हमारे पास फिस्कल डेफिसिट होगा तो प्राइमरी डेफिसिट मतलब क्या बताएगा कि गवर्नमेंट के पास पैसे की कमी है। पैसे की कमी है तो क्या होगा, गवर्नमेंट सब्सिडी देने में और अदर एक्सपेंडिचर करने में असमर्थ होगी। ओके, तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हो जाती है। <clears throat> सेकंड स्टेटमेंट है, जब हमारा प्राइमरी डेफिसिट इंक्रीज हो जाता है तो उससे क्या होता है, रेवेन्यू डेफिसिट भी इंक्रीज होता है। रेवेन्यू डेफिसिट अगर हमारा इंक्रीज हो जाएगा तो हमारा जो डेब्ट है, जो हमारा कर्ज है, हम उसे चुकाने में असमर्थ रहेंगे, तो वो क्या हो जाएगा, धीरे धीरे क्या होता जाएगा, अनसस्टेनेबल डेब्ट हो जाएगा। ओके, तो हमारी सेकंड स्टेटमेंट भी यहाँ पे करेक्ट है। तो यहाँ पे बतानी क्या थी हमें, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो यहाँ पे हमारी बोथ स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बेस्ड है क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो पे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो होती क्या है। सपोज देखते हैं हम, आ, देखो जैसे कि एक बैंक है, ठीक है, बैंक के पास क्या है, पचास करोड़ रुपए हैं, और ये पचास करोड़ रुपए उसके पास कहाँ से आई, जो हम डिपॉजिटर हैं, सपोज डिपॉजिटर हैं, कोई भी first person, second person, third person, ये बैंक के पास गए और उन्होंने अपनी मनी कहाँ पे डिपॉजिट कर दी, बैंक के पास डिपॉजिट कर दी। तो ये जो बैंक के पास मनी डिपॉजिट की हुई है लोगों की, बैंक क्या करेगा, उसको अपने पास तो रखेगा नहीं, बैंक उस मनी को आगे लेंड कर देगा लोगों को जिनको पैसा चाहिए, जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं फर्दर किसी भी इंडस्ट्री में, किसी भी और स्टेट में, सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उनको क्या कर देगा, लेंड कर देगा वो मनी। ओके, तो जो ये बैंक के लेंडिंग कैपेसिटी है उसे ही हम क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो कहते हैं। मीन्स अगर बैंक की लेंडिंग कैपेसिटी जो है वो ज़्यादा होगी तो वो क्या इंडिकेट करेगा कि बैंक की क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो जो है वो ज़्यादा है, मीन्स वो उसकी स्ट्रॉन्ग डिमांड है। ओके, अगर बैंक की लेंडिंग कैपेसिटी कम है तो ये इंडिकेट करेगा पुअर क्रेडिट ग्रोथ को। ओके, मीन्स वो बैंक की ग्रोथ जो है वो बहुत कम है और पुअर क्रेडिट ग्रोथ को शो करेगा। ओके, तो फर्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट है credit deposit ratio of a bank is an indicator of how much a bank lend out of a deposit. वही बात होगी कि अपने डिपॉजिट में से वो कितना लेंड करता है, तो ये हमारी होगी सीडीआर। फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी यहाँ पे इसलिए करेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं हम। सेकंड स्टेटमेंट में हमें दिया गया है कि आरबीआई जो है उसने रिस्ट्रिक्शंस लगा रखी हैं कमर्शियल बैंक के कि उनको सीडीआर जो है वो मेंटेन करना है seventy five percent, seventy percent से ज़्यादा। ये स्टेटमेंट यहाँ पे आपकी रॉन्ग है। ये इसलिए रॉन्ग है because RBI ने कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई हुई कमर्शियल बैंक के कि आपको सीडीआर जो है वो कुछ परसेंट मेंटेन करना ही करना है। ओके, because ये रेस्ट्रिक्शन ही नहीं है।
थर्ड है, थर्ड स्टेटमेंट में लिखा गया है जब हमारी क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो डिक्लाइन हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि बैंक जो है वो अनेबल है कि वो अपना डिपॉजिट जो है वो मोबिलाइज नहीं कर पा रहा लोगों में, ठीक है। थर्ड स्टेटमेंट भी हमारी यहाँ पे रॉन्ग है, ये इसलिए रॉन्ग है because अगर इन केस कोई भी बैंक की क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो कम आ गई तो इसका मतलब ये नहीं है हम कह सकते हैं कि बैंक जो है वो इनेबल है कि वो अपने डिपॉजिट को औरों तक लैंड नहीं कर पाया। Because ये, ये जो सिचुएशन है ये अराइज हुई थी 2016 में जब डिमोनेटाइजेशन हुआ था। उस टाइम पे क्या हुआ था, जो लोग थे ना वो बहुत बिजी थे उस टाइम, अपने काम में बिजी थे करेंसी को चेंज करवाने के लिए, बहुत ही लंबी लाइनें लग रही थी उस टाइम और लोगों को कोई इंटरेस्ट नहीं था कि वो लोन ले। ओके, तो उस टाइम पे क्रेडिट सीडीआर जो था वो बहुत ही लो आ गया था। <clears throat> इसलिए हम कह सकते हैं कि इसका मतलब ये नहीं कि अगर क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो लो हो गई तो बैंक की वो बैंक को उसके लिए गुनाहगार ठहराएँगे कि बैंक जो है इनेबल है अपने डिपॉजिट को कर, मोबिलाइज करने में। ओके, तो इसलिए हमारी यहाँ पे second and third statement wrong हो जाएगी, तो हमारा आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि जो स्टेट की जीडीपी है, एज जीडीपी के परसेंटेज से अगर हम देखते हैं तो जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है स्टेट का वो ज़्यादा है सेंटर से। सेकंड स्टेटमेंट में हमें दिया गया है अगर गवर्नमेंट की बोरोइंग इंक्रीज होती है तो वो शो करता है कि उसका पॉजिटिव इफेक्ट पड़ रहा है प्राइवेट सेक्टर पे। ओके, इसको समझने के लिए हम देखते हैं कि जब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक टाइम आया था 2020 में, जब कोविड स्टार्ट हुआ था तो गवर्नमेंट ने ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया था कि स्टेट गवर्नमेंट को कहा था कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर करें, because अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा तो लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी और अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो डिक्रीज़ होगा, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर पे फोकस किया गया था। तो उस टाइम पे जो हुआ था, स्टेट का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर था वो ज़्यादा हो गया था सेंटर से, इसलिए हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। सेकेंड स्टेटमेंट है अगर गवर्नमेंट बोरो करेगी ज़्यादा से ज़्यादा तो उसका पॉजिटिव इफेक्ट होगा प्राइवेट सेक्टर पे। ये स्टेटमेंट रॉन्ग है because इसमें हमारा कंसेप्ट आ जाता है crowding out and crowding in का। अगर गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा बोरो कर लेगी तो क्या होगा, बैंक के पास पैसा कम होगा, बैंक के पास पैसा कम रह जाएगा तो बैंक उस पर इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा हाई कर देगी। अगर इंटरेस्ट रेट हाई हो जाएगा तो जो इंडिविजुअल्स हैं, प्राइवेट इंडिविजुअल्स हैं, वो लोन लेने में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं होंगे because बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट होगा। तो इससे क्या होगा, नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा प्राइवेट सेक्टर पे। तो हमारी सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे हो जाएगी रॉन्ग, फर्स्ट हमारा सही है, तो हमारा आंसर क्या है, ए।
नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इनविट्स के बारे में। सबसे पहले आपको इसकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। इनविट्स की फुल फॉर्म है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। अगर आपको फुल फॉर्म पता होगी तो आपका आधा काम तो यहीं पे ख़त्म हो जाएगा, because आप हमें पता चल जाएगा कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है। फर्स्ट स्टेटमेंट में भी हमें यही दिया गया है, InvITs are pooled investment vehicle. ये इन्वेस्टमेंट व्हीकल है जिसमें डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की जाती है इन्वेस्टर्स के द्वारा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के रिलेटेड, ठीक है। तो हमारे फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट में हमें दिया गया है एफपीआई जो है उनको FPI can also invest in InvITs debt security, okay. जो एफपीआई है वो, वो भी इनविट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये जो है ये स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है because recently जो है F P, F P I जो है इनको, इनको परमिशन दी गई थी कि आप जो है इन्वेस्ट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ओके। अर्लियर ये अवेलेबल, अर्लियर ये इनको कोई परमिशन नहीं थी कि वो इन्वेस्ट कर सकें, okay. Now they are eligible to invest in InvITs, okay. Third statement है pension fund regulatory and development authority allow private sector NPS subscriber to invest in unit issued by InvITs. ये स्टेटमेंट भी हमारी यहाँ पे करेक्ट है because ये भी रिसेंटली इनको भी परमिशन दी गई थी कि ये भी इनविट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा variable rate reverse repo auction पे। जैसे कि आपको पता है मॉनिटरी पॉलिसी में जब आरबीआई मनी फ्लो को कंट्रोल करता है तो वो repo rate, reverse repo rate को चेंज करते रहते हैं। सेम ऐसे ही एक उन उन्हीं के तरह का एक नया आया जिसे हम कहते हैं variable rate reverse repo auction. ये जो है रिसेंटली इस, इसके थ्रू लिक्विडिटी थी जो इकॉनमी में उसको ऑब्जर्व किया गया था, मतलब लिक्विडिटी को कम किया गया था इकॉनमी से। किसके थ्रू किया गया था? ये किया गया था वेरिएबल रेट रिवर्स रेपो के द्वारा। और ये जो है शॉर्ट पीरियड के लिए किया जाता है, फोर्टीन डेज तक के लिए, ओके। तो हम देखते हैं हमारे फर्स्ट स्टेटमेंट जो है इसमें लिखा गया है Reserve Bank of India conduct V R R auction to observe liquidity in the economy. Sorry, second statement है हमारी, it is usually conducted for shorter period say less than three days. ये फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट हमारी हाफ करेक्ट है, हाफ रॉन्ग है, because यहाँ पे थ्री डेज लिख दिया गया, जबकि ये क्या है फोर्टीन डेज के लिए होता है, ओके। तो ये थ्री डेज की वजह से गलत है, यहाँ पे आएगा फोर्टीन डेज। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, only A correct, okay. Next देखते हैं, सेवन्थ क्वेश्चन है हमारा जीएसटी से रिलेटेड। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जीएसटी एक्ट जो है वो कब आया था। जीएसटी एक्ट जो है वो सबसे पहले आया था वन जुलाई, सॉरी दोबारा लिख देते हैं, जीएसटी एक्ट सबसे पहले आया था वन जुलाई 2017 में। ओके, जीएसटी एक्ट को लागू किया गया था। तो उस टाइम पे जब जीएसटी एक्ट को लागू किया गया, इसमें क्या किया गया था, सारे इनडायरेक्ट टैक्स थे जो उनको सबस्यूम कर लिया गया था अंडर जीएसटी, ताकि ज़्यादा होच पोच ना हो और ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो। ओके, तो ये जो जीएसटी, जीएसटी आया था, ये क्या है, एक डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट भी यही है, GST is designed on the principle of destination based consumption taxation with seamless provision for input tax credit. Okay, तो हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, करेक्ट। सेकंड देखते हैं। सेकंड हमें क्वेश्चन पूछा गया जीएसटी काउंसिल के बारे में। आपको पता होना चाहिए कि जीएसटी काउंसिल जो है, यहाँ दोबारा जीएसटी काउंसिल के बारे में देखते हैं हम। जीएसटी काउंसिल जो है, ये देखिए जीएसटी काउंसिल जो है ये क्या होती है, इसको 272 आर्टिकल के अंदर बनाया गया है और इसमें क्या होता है, सारा यूनियन गवर्नमेंट भी होगी और स्टेट के मिनिस्टर्स भी होंगे। ओके, तो हमारी सेकंड स्टेटमेंट इसी से रिलेटेड है। देखते हैं हम, GST council decision making body है जिसको चेयर किया जाता है यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा, स्टेट के भी और सेंटर के भी फाइनेंस मिनिस्टर। ओके, तो हमारी सेकंड स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगी, करेक्ट हो जाएगी। थर्ड है हमारी जीएसटी जो है वो एप्लीकेबल होता है सारे गुड्स पे, except some petroleum good. Third statement में आपको ये पता होना चाहिए कि जीएसटी जो है वो एप्लीकेबल है बट एक्सेप्ट अल्कोहल, सॉरी थोड़ी राइटिंग गंदी है, प्लीज़ मैनेज कर लीजिए, alcohol and petroleum, alcohol and petroleum product पे एप्लीकेबल नहीं होता। और ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट है वो भी जो है पांच स्पेसिफाइड पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो है वो पांच, पांच पेट्रोलियम प्रोडक्ट हैं जिन पे जीएसटी नहीं लगता, जीएसटी एग्जेम्प्ट है, पांच पेट्रोलियम प्रोडक्ट है। अगर आपको कोई कहे कि जीएसटी जो है सारे पेट्रोलियम प्रोडक्ट पे एग्जेम्प्टेड है तो ये स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो जाएगी, because ये ओनली पांच प्रोडक्ट पे एग्जेम्प्टेड है। तो हमारे यहाँ पे थर्ड स्टेटमेंट हो जाएगी रॉन्ग, फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, तो आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा जीएसटी से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया कि जीएसटी के अंदर कौन-कौन से टैक्स आते हैं। तो आपको पता होना चाहिए, जब भी आप कहीं रेस्टोरेंट में जाते हैं तो आपको बिल मिलता है, उसमें लिखा होता है कि सेंटर जीएसटी क्या है, स्टेट जीएसटी क्या है, इंटर स्टेट जीएसटी क्या है, ये सब आपका मेंशन होता है। तो यही पूछा गया, तो ये आपके सारे टैक्स ही जीएसटी के अंडर मेंशन है।
तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। ओके, तो ये थे हमारे आज के कुछ क्वेश्चंस। आई होप आप सबको पसंद आए होंगे और आपने बहुत ही ध्यान से किए होंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और क्वेश्चंस के साथ। Please like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you.